हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आइए आज हम बात करेंगे हमारे देश भारत में चल रहे 10 ऐसे बड़े मेगा प्रोजेक्ट के बारे में जो पूरा होने पर पूरे देश की काया ही पलट कर रख देंगे। तो दोस्तों, पहला आता है Delhi Mumbai express highway. Delhi Mumbai express highway देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेस हाईवे है। यह 1350 किलोमीटर लंबा है और एट लेन का बना हुआ है। यह पूरा ग्रीन फील्ड रहेगा, इसमें सभी एमेनिटीज़ रहेंगी और इमरजेंसी सेवाएं भी रहेंगी। यह बनने के बाद में दिल्ली से मुंबई तक का सफ़र महज 12 घंटे में तय कर लिया जाएगा। दो नंबर पर है Ahmedabad Mumbai bullet train project. यह प्रोजेक्ट लगभग 2028 में शुरू हो जाएगा और दोस्तों इसमें कुल 12 स्टेशन हैं और इसकी अंदाजित कॉस्ट जो है एक लाख साठ हज़ार करोड़ है। यह कुल 508 किलोमीटर का कॉरिडोर है। दोस्तों नंबर तीन पर आता है sagar mala project. इस प्रोजेक्ट के तहत हमारे देश के सभी महत्वपूर्ण पोर्ट्स को आपस में कनेक्ट किया जाएगा, जो कि रोड ट्रांसपोर्ट से भी कनेक्ट रहेंगे और सी ट्रांसपोर्ट से भी कनेक्ट रहेंगे और इनकी कनेक्टिविटी बेहतर बनाने के लिए काफ़ी सारे उपाय भी किए जा रहे हैं। यह हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है। दोस्तों sagar mala project के तहत गुजरात के कंडला पोर्ट से लेकर विशाखापट्टनम, मुंबई, कोची, चेन्नई से होते हुए कलकत्ता पोर्ट तक सभी पोर्ट्स छोटे बड़े कनेक्ट किए जाएंगे, जिससे कि हमारे ट्रांसपोर्टेशन में बहुत ही फ़ायदा होगा और बहुत ही इकोनॉमिकल रहेगा। नेक्स्ट है Mumbai trans harbour sea link, जो कि साउथ मुंबई के सिवरी से शुरू होकर नावासोवा तक जाएगा, जो कि जेएनपीटी और पूना एक्सप्रेस हाईवे को भी कनेक्ट करेगा और गोवा हाईवे को भी यह कनेक्ट करेगा। यह कुल 21.8 किलोमीटर का होगा। यह नवी मुंबई का भी एक डायरेक्ट कनेक्टिविटी रोड बन जाएगा। अभी जिस सफ़र को तय करने में लगभग तीन साढ़े तीन घंटे लगते हैं, बाद में महज यह आधा घंटे में पूरा हो जाएगा। दोस्तों अभी आगे बढ़ते हैं तो अब आता है शिवाजी महाराज मेमोरियल, यानी कि शिवाजी का स्मारक, जो कि अरेबियन सी में बनाया जा रहा है। और दोस्तों यह स्मारक दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू होगा, जिसकी हाइट 212 मीटर होगी। अभी यह स्टैचू हमारा एक सौ बयासी मीटर हाइट का यूनिटी ऑफ स्टैचू है, जो कि गुजरात के नर्मदा नदी के किनारे बना हुआ है। और दोस्तों यह स्टैचू बनने के बाद यह दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैचू बन जाएगा। यह कुल 3826 करोड़ रुपए में बनकर तैयार होगा और आगे अब हम बात करेंगे हमारे देश के सबसे बड़े एयरपोर्ट के बारे में। दोस्तों, यह हमारे देश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट Jewar एयरपोर्ट यानी कि Noida International Airport, जो कि ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाएगा। यह दोस्तों भारत का ही नहीं, एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा। इसमें कुल चार फेज में बनाया जाएगा और बनकर जब तैयार होगा तो इसमें छः रनवे होंगे। तब इसकी वार्षिक कैपेसिटी जो है वह सात करोड़ पैसेंजर की रहेगी। दोस्तों, आगे हम बात करेंगे नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की, जिसका ऑफिशियल नाम अभी डिक्लेयर हुआ है D B Patil international airport. हाँ दोस्तों, यह नवी मुंबई में स्थित है। यह एयरपोर्ट कुल तीन फेज़ में बनाया जाएगा और जब इसके तीनों फेज़ कंप्लीट हो जाएंगे तब यह 90 मिलियन पैसेंजर्स हैंडल करने की क्षमता रखेगा। दोस्तों दोस्तों यह एयरपोर्ट जो है वह पीपीपी मॉडल यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत सिडको द्वारा तैयार किया जा रहा है, जिसमें सिडको के पास 74 परसेंट और 24 परसेंट इक्विटी शेयर जो हैं एनएमआईएल के पास रहेंगे। दोस्तों, यह कुल 1160 हेक्टेयर में बनाया जा रहा है। इसके बन जाने से हमारे देश में काफ़ी प्रगति होगी और मुंबई एयरपोर्ट का ट्रैफिक तो बहुत ही कम हो जाएगा। दोस्तों, आगे बात करते हैं भारत माला परियोजना के बारे में। हाँ दोस्तों, भारत माला परियोजना में golden corridor, north south corridor, east west corridor के साथ में और बहुत सारे हाईवेज, नेशनल हाईवेज सभी को कनेक्ट किया जाएगा, जो कि कुल मिलाकर तिरासी हज़ार छः सौ सतहत्तर किलोमीटर हो जाएंगे। दोस्तों, Bharat mala project की नींव हमारे स्वर्गीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने रखी थी और यह हमारे लगभग सभी राज्यों में से होकर गुजरता है। इस प्रोजेक्ट के तहत कुल 550 डिस्ट्रिक्ट कवर किए जाएंगे, जिसमें 50 लॉजिस्टिक पार्क भी बनेंगे। दोस्तों, आगे हम बात करते हैं कंडला गोरखपुर पाइपलाइन के बारे में। यह एलपीजी पाइपलाइन होगी जो कि कुल 2805 किलोमीटर लंबी होगी दोस्तों, और यह कुल तीन कंपनियां मिलकर बना रही हैं, जिसमें 50 percent Indian Oil Corporation, 25 percent Bharat Petroleum, 25 percent Hindustan Petroleum के पास इसका हिस्सा रहेगा, जो कि गुजरात, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में से होकर पसार होगी दोस्तों। और इस परियोजना के तहत कुल दस हज़ार करोड़ रुपए का खर्चा किया जाएगा। यह पाइपलाइन जो है वह गुजरात में एक हज़ार छिहत्तर किलोमीटर, एमपी में 621 किलोमीटर और यूपी में 1106 किलोमीटर का सफ़र तय करेगी। इस परियोजना को 24 जनवरी 2019 में शुरू किया गया था और उस समय तीन साल का समय बताया गया था पूर्ण होने के लिए। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है हाइपरलूप ट्रांसपोर्टेशन का, जो कि हमारे मुंबई से लेकर दुबई तक शुरू किया जाएगा। इसमें ट्रांसपोर्टेशन तो रहेगा रहेगा, साथ में ऑयल और पानी का भी आवागमन होगा दोस्तों। हाँ, इससे हमारे डबल फ़ायदे होंगे और स्पीड भी काफ़ी रहेगी, क्योंकि लगभग ये एक हज़ार से 1250 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेगा, यानी दुबई पहुंचने में हमें सिर्फ दो घंटे ही लगेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इसे समुद्र के अंदर पूरी एक टनल बनाकर उसके अंदर इसका पूरा ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम बनाया जाएगा दोस्तों। तो कैसा लगा मेरा वीडियो, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब।